हेलो दोस्तों, मैं Mukesh Halwai और आज मैं आपको घर पे समोसे बनाना बताऊंगा और एकदम क्रिस्पी और स्पाइसी, बहुत ही बढ़िया ज़बरदस्त, जैसे हम रेस्टोरेंट पे या हलवाई की दुकान पे आपको जैसे मिलते हैं वैसे ही समोसे बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। ये हमने एक किलो आलू लिया है और इसमें हमने और 200 ग्राम हरी मटर और इसे हम उबालने रख देंगे जब तक हम अदरक और मिर्ची कर लेंगे। तो ये हमने 50 ग्राम अदरक लिया है और 10 पीस हरी मिर्ची लिया है और इनको हम मिक्सर में पेस्ट कर लेंगे।
देखिए हमारी मिर्ची पीसना हो गया।
और हमारे आलू भी उबल चुके हैं। आलू के हम छिलके निकाल देंगे और आलू हमारे कंप्लीट हो चुके हैं। तो इसमें से हम आधी मटर को साबुत निकालेंगे और बाकी की मटर को आलू के साथ में बारीक कर लेंगे। उससे क्या होगा, हमारे मसाले में बहुत ही ज़्यादा टेस्ट आएगा मटर को बारीक करके। और हम आपको एकदम जैसे हमारी दुकान पे समोसे बनते हैं सेम वही उसी तरह से हम समोसे बना रहे हैं। ये हमने डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर डाला है और उसके बाद आधे में से आधा चम्मच मिर्च पाउडर डाला है और हल्दी यदि आपको डालना है तो डालें आधे आधा चम्मच, क्योंकि ये कलर करना रहता है, कहीं डालते हैं कहीं नहीं डालते हैं। उसके बाद हमने ये खुद का बनाया हुआ गरम मसाला डाला है। अगर ये मसाला आपको बनाना नहीं आता है तो हम इसका डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे और ऊपर I card I button में भी दे देंगे, वहाँ से आप देख लेने का। और ये बहुत ही बेस्ट मसाला है। और ये हमने एक चम्मच नमक पाउडर डाला है। ये हमने तेल लिया है, ये तेल है पचास ग्राम जितना। और गर्म होने के बाद एक टेबल स्पून हमने इसमें जीरा डाला है। और उसके बाद हम अदरक और मिर्च का इसमें पेस्ट डालेंगे जीरा भुनने के बाद। और इसे बहुत ही अच्छे से हमें भूनना है मिर्ची को। और मसाले को हमें कम तेल में ही फ्राई करना है, इसलिए हमने तेल कम लिया है। और ये घरेलू गैस है। उसके बाद हमने मटर डाला है, इसे भी हमें अच्छे से भून लेना है।
ये मटर हमारा भूनना हो गया है। इसके बाद हम जो हमने आलू रखे हैं फोड़े हुए, जिसमें सभी मसाला है, उसको हम डाल देंगे इसी में और इसे अब अच्छे से पकाएंगे। ये मसाले को हमें काफ़ी भूनना है। ये हमने हींग पाउडर डाल दिया है। और समोसे में देखिए होता क्या है कि अब ये मसाला हमने कंप्लीट कर दिया, इसको आप जितना ज़्यादा भूनेंगे उतना ही हमारा इसमें टेस्ट बढ़ेगा और बरकरारपन आएगा। तो मैं आपको बता दूं कि मसाला आप सात से आठ मिनट तक अच्छे से भूनें, ताकि कभी-कभार आलू पानी वाले भी रहते हैं तो इसका पूरा पानी ड्राई होना चाहिए, सूखना चाहिए। और मसाले में काफ़ी ज़्यादा टेस्ट आता है। और हमने इसमें खुद का जो मसाला डाला है उससे काफ़ी ज़्यादा टेस्ट आता है। तो वो मसाला अगर आपको बनाना नहीं आता है तो हम उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे और एंड स्क्रीन पे भी आ जाएगा, ऊपर I card का बटन दे देंगे, आप कहीं से भी देख सकते हैं। और उस मसाले को आप बहुत सारी नमकीन में, bhakarwadi में, मसाला सेव में, लहसुन सेव, पालक सेव, जितने सारे हम नमकीन बनाते हैं या चिवड़ा, उनमें इस्तेमाल कर सकते हैं। और कचौड़ी में, मूंग दाल कचौड़ी में, तो मैं उसी मसाले को इस्तेमाल करता हूँ। तो ये मैंने आपको खुद का मसाला बनाने का तरीका बताया है। ये देखिए हमारा मसाला भी कंप्लीट हो गया है। हमने इसको छः सात मिनट तक पकाया है। उसके बाद ये हमारा मसाला रेडी हो गया है समोसे का। उसके बाद ऊपर से हम हरा धनिया डाल देंगे। ये मसाला कंप्लीट। उसके बाद हमने एक किलो आलू में आपको मैदा लेना है आठ सौ ग्राम। इसमें हमने हल्का सा अजवाइन डाला है और ये इसमें हमने तेल डाला है सौ ग्राम और पानी हमने डाला है, पहले ढाई सौ ग्राम पानी डालना है। आप फिर से थोड़ा थोड़ा ले सकते हैं क्योंकि ये तेल की मैदा है, घी की मैदा नहीं है। घी की मैदा कड़क हो जाती है और ये तेल की मैदा है, तो आपको पहले से ही इसे कड़क लगाना पड़ेगा। और इसके समोसे बहुत ही क्रिस्पी बनेंगे, यानी कि खस्ता। और वैसे ही हमें बनाने हैं मसालेदार और खस्ता। ये देखिए इस तरह से आपको आटा मिक्स कर लेना है। और इसमें आप चाहें तो कस्तूरी मेथी भी डाल सकते हैं हल्की सी।
और इसको आपको कड़क ही लगाना है, क्योंकि घी रहता है तो वो जम जाता है, लेकिन हमने इसमें घी नहीं डाला है। अगर आपको घी डालना है तो घी की भी मैदा लगा सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। तो घी अगर आपको एक किलो मैदा की बात करूँ तो एक किलो मैदा में डेढ़ सौ ग्राम घी लगता है, लेकिन हमारा ये मैदा है ना आठ सौ ग्राम का है, तो हमने इसमें तो ये देखिए मैदा हमारी कंप्लीट हो गई है। अब इसके हम गोले तोड़ेंगे। गोले हमें तोड़ना है साठ से सत्तर ग्राम का एक गोला तोड़ना है, क्योंकि इसमें से दो लोई होंगी तो हमको सत्तर ग्राम जितना गोला तोड़ना है। और आप चाहें तो अपनी दुकान के हिसाब से या घर के हिसाब से छोटे बड़े भी कर सकते हैं, ऐसा कुछ दिक्कत नहीं है। और इसी तरह से हमें अपने सारे गोले तोड़ लेना है।
और आपको भाकरवाड़ी टेस्टी जो मूंगफली मसाला आता है वो, काजू मसाला, मैदे का मसाला, कचौड़ी का मसाला और पोहा चिवड़ा, मक्का चिवड़ा और भी अगर आपको नमकीन देखनी है तो डिस्क्रिप्शन में हम वीडियो की लिंक दे देंगे, वहाँ से देख सकते हैं। और ये देखिए इस तरह से हमें अपनी पूरी को बेलना है और हमें लमचौड़स पूड़ी बेलना है समोसे के लिए। तो पूरा आपको गोल नहीं करना है, लंबे आकार में ही बेलना है। और इसी तरह से हमें बाकी सारी भी पूड़ी बेल लेना है। और यदि आपको फैंसी मिठाई के वीडियो देखना है, काजू की फैंसी मिठाई, काजू मकाई, काजू स्ट्रॉबेरी, काजू अमेरिकन, काजू पान, काजू बार, चॉकलेट बार, तो ये सब हमने वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर दिए हैं। हमने 200 से ज़्यादा वीडियो मिठाई के अपलोड किए हैं। मावा की फैंसी डिज़ाइन बर्फ़ी, मावा की फैंसी मिठाई, मावा के फैंसी रोल, बहुत सारे वीडियो अपलोड कर दिए हैं और वो भी नई नई डिज़ाइन में, तो आप देख सकते हैं। और हमारा पूड़ी बेलना कंप्लीट हो गया है और वो भी एकदम परफेक्ट पूड़ी है। इसके बाद हमने इसमें पानी लिया है और देखिए मैंने आपको बताया था मसाले में यदि आपको कलर वाला मसाला चाहिए तो हल्दी डालें, अन्यथा वैसा ही रहने दें। ये देखिए इस तरह से हमें पानी लगाना है और हल्के हाथों से बीचा बीच में मोड़ना है और फिर से उंगली और अंगूठे की मदद से फिर से इसे दबाना है और इसमें मसाला भरना है और उसके बाद हमें फिर से इसे मोड़ देना है इसी तरह से। और इसी तरह से हमें बाकी सारे समोसे बना लेना है। ये देखिए हमें एक साइड से पानी लगाना है, उसके बाद अंगूठे और उंगली की मदद से बीच में दबा के प्रेस करना है अच्छे से और इसमें मसाला भरना है। मसाला आप एक समोसे में 40 ग्राम जितना आराम से भरें। उसके बाद इसी तरह से हमें फिर से मोड़ देना है और अच्छे से फिनिशिंग के साथ समोसे बनाना है। और ये देखिए मैं यहाँ पे आपको तीन चार समोसे बनाना बताऊंगा उसके बाद। और यहाँ पे टेस्ट की बात हो रही है तो हमारे मसाले में बहुत ही ज़बरदस्त टेस्ट है और ख़ासकर जो मैदा रहता है उसमें खस्तापन रहना चाहिए, जिसे हम क्रिस्पी कहते हैं, तो वो ज़रूरी है। जब समोसे फ्राई करते हैं उस टाइम ये देखिए हमारे समोसे का मसाला और लोई दोनों ही ख़त्म हो गया है, थोड़ा सा मसाला बचा है बस। ये हमारे समोसे बन के कंप्लीट हो गए। 800 ग्राम मैदा में हमारे ये 36 समोसे बने हैं। और ये हमने तेल पहले से ही रखा था गरम करने को, तो आपको ज़्यादा फास्ट गरम तेल में नहीं डालना है, इसी तरह का तेल रहना चाहिए। और ये यहाँ पे तो स्लो ही गैस है क्योंकि घर का गैस है, अगर आप बड़े गैस पे बनाएं तो स्लो गैस पे ही समोसे को पकने दें ताकि अंदर से पक के आए। तो समोसे को ज़्यादा गर्म तेल में डालेंगे तो समोसे पे क्या होता है, बबल्स यानी कि फूल जाता है ये, तो वैसा नहीं होना चाहिए, जगह जगह पे फूल जाता है तो हमारा वो कच्चा रह जाता है। तो आपको मीडियम तेल में ही डालना है और स्लो गैस में ही अच्छे से पकाना है ताकि हमारा समोसा फ्राई हो तो एकदम प्लेन फ्राई हो।
और समय समोसे को आप जितना अच्छा पकाएंगे उतना ही अच्छा टेस्ट भी आता है, क्योंकि इसकी जो पूड़ी रहती है ना वो अच्छे से पकनी चाहिए। अगर समोसा कच्चा रह जाएगा तो खाने में टेस्ट भी नहीं आता। और अंदर से आपका मसाला स्पाइसी होना चाहिए। जो भी आप आलू का बनाते हैं ना वो एकदम स्पाइसी होना चाहिए, बढ़िया एकदम टेस्टी होना चाहिए। तो यही सब समोसे में मेन रहता है। और बाकी तो अपनी अपनी कला है, कोई कुछ डालता है तो कोई कुछ डालता है, लेकिन हमारा जो समोसा है ना इसकी परफेक्ट हमने आपको रेसिपी बताई है। और ये हमारी दुकान का काफ़ी फेमस समोसा है। तो यहाँ से हम वीडियो को फास्ट कर देंगे और समोसे का धीरे धीरे कलर करेंगे। और अभी मैं सत्रह तारीख को दुकान पे जाने वाला हूँ। अभी गांव में आया था तो ये मैंने घर पे ही आपके लिए रेसिपी बनाई है। और ये अभी तक और ये देखिए हमारे समोसे फ्राई हो गए, एकदम ही बादाम कलर हो गया है, बहुत ही अच्छा कलर है। तो इसी तरह से आपको समोसे फ्राई कर लेना है। और यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं। उससे क्या होगा, हम कोई भी वीडियो अपलोड करेंगे तो वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचेंगी। और आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में। और अभी मैं सत्रह तारीख को दुकान पे पहुंच जाऊंगा तो वहां से आपके लिए फैंसी फैंसी मिठाइयों के वीडियो डालते रहूँगा।